अगर इंटीग्रेशन है इस फॉर्म का और आप इसको तुरंत सॉल्व करना चाहते हो बिना किसी कैलकुलेशन के, तो मैं इसके लिए आपको बताऊंगा एक ट्रिक जिसकी आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करोगे तो ये ट्रिक आपकी एकदम पक्की हो जाएगी। तो सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो पावर m और n है, अगर ये दोनों पावर m और n even है यानी कि ये हमारा होगा फर्स्ट केस। दोनों केस होते हैं और दोनों केस में एक बात होती है कि बिल्कुल एक ही तरीके से आंसर दिया जाता है, बस थोड़ा सा फ़र्क होता है। तो अगर दोनों पावर इवन है फर्स्ट केस में, तब हम क्या करेंगे कि सबसे पहले तो नीचे दोनों पावर का सम लिखेंगे। पहला टर्म की शुरुआत करेंगे, दोनों पावर का सम हमने लिख लिया। फिर उसके बाद हम इसमें से 2 माइनस करके इंटू करेंगे। इसमें से 2 माइनस करेंगे तो 8 हो जाएगा, इंटू 8। फिर इसी तरह से और 2 माइनस करेंगे, इंटू 6, इंटू 4, इंटू 2। अब बस 2 पे रोक देंगे, या तो हम 2 पे रोकेंगे इसमें या 1 पे, कहीं पे भी इसमें अगर 2 या 1 आ गया तो वहीं रोक देंगे। अगर इसमें हम और 2 माइनस करेंगे तो 0 आ जाएगा। तो वैसे ही हमें यहीं पे ध्यान रखना है कि यहीं पे 2 पे रोकना है या 1 पे रोकना है। अब ये नीचे का कंप्लीट हो गया। अब हम ऊपर क्या करेंगे कि देखो नीचे तो हमने शुरुआत की थी दोनों पावर के सम से, अब ऊपर कोई एक पावर लेते हैं, इनमें से मान लो 6 ली, तो अब 6 से शुरुआत नहीं करेंगे, 6 माइनस 1, 6 से एक कम छोटा नंबर यानी कि 5 से अब हम शुरुआत करेंगे। अब काम वही करेंगे क्या कि 5 में से 2 माइनस कर दो 3 आ गया। अब 3 में से 2 माइनस कर दो 1 आ गया। अब यहाँ पे 1 पे रोक देंगे, या तो 2 पे रोकते हैं या 1 पे, ये रोक दिया हमने। इंटू अब दूसरी पावर है यहाँ पे 4, तो 4 में से हमें वही काम करना है जैसे यहाँ पे 6 में से 1 माइनस करके शुरुआत की थी, ऐसे ही दूसरी पावर के लिए 4 में से 1 माइनस किया तो 3 इंटू 1, अब 1 पे हमने रोक दिया। लेकिन जब इवन होती है पावर तब इसमें पाई अपॉन 2 और करते हैं, तो यहाँ पे देखें तो 5 से ये 2 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा और 3 से ये 2 टाइम्स कैंसिल हो गया। अब इस सबको इंटू कर लें तो ऊपर 3 बच गया, तो 3 पाई और ये नीचे सारा इंटू आ गया 256, तो ये इसका आंसर आ गया। लेकिन अगर इन m और n में से कोई भी एक ऑड हो, कम से कम कोई एक ऑड हो, दोनों ऑड हो तब भी चल जाएगा। जैसे यहाँ पे क्या है, दोनों ऑड है, ठीक। या फिर ये वाला केस भी कर सकते हैं हम कि एक ऑड हो और एक हो इवन, जैसे कि यहाँ पे हमने ले लिया 4, तब भी यानी कि दोनों इवन नहीं होने चाहिए, दोनों इवन वाला केस हो गया। अब कोई दोनों या तो ऑड हो या कोई एक ऑड हो, तो देखो काम वही करते हैं, दोनों का सम 5 + 4 9, यहाँ से नीचे शुरुआत करेंगे 9, अब 2 माइनस करते जाएंगे इंटू 7 इंटू 5 इंटू 3 इंटू 1। अब 1 पे हमें रोकना है, रोक दिया हमने। अब इसमें से अगर 2 माइनस करें तो नेगेटिव नंबर आ जाएगा, तो ये ध्यान रखना है या तो 1 पे या 2 पे रोकना है। अब देखो ऊपर देखें, ऊपर 5, तो 5 में से 1 माइनस करो, 4 इंटू 2 इंटू बस 2 पे रोक देना है, ठीक है। 4 के लिए क्या करना है आपको, 1 माइनस करना है। सबसे पहले 4 ना लेके जो पावर होती है पावर ऊपर 1 माइनस करके लिखते हैं, तो ये सबसे पहले नंबर आएगा 3, उसके बाद 3 के बाद 3 में से 2 माइनस करेंगे 1, ठीक। तो ये देखो ये तो कैंसिल हो गए और 4 इंटू 2 वो तो कैंसिल नहीं हो रहा है, तो ये कैंसिल करने के बाद ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा आंसर आ जाएगा 8/315। तो इसमें कहीं भी इंटीग्रेशन तो कुछ भी नहीं करना पड़ा। अगर आप इस ट्रिक को ध्यान रखोगे तो आपका आंसर आएगा डायरेक्ट तुरंत।